हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Grow Up Traders पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में एनालाइज करेंगे डिटेल में कि कल nifty 50 और bank nifty किस तरह से परफॉर्म कर सकते हैं, आज परफॉर्म किस तरह से किया है, प्राइजेशन क्या निकल कर आया है, यानी कि अगर मार्केट मूव करता है अपसाइड तो क्या लेवल्स दिखा सकता है और अगर मूव करता है डाउन साइड तो क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं, मार्केट का व्यू क्या बन रहा है, क्या सिनेरियो बन रहा है, बेरिश का बन रहा है या फिर बुलिश का, सारी चीजें इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो में बने रहिए और जो लोग इस चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और जो मेरा टेलीग्राम चैनल है अगर आप learning पर्पज से ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल पर देखिए फ्रेंड, मैं कोई कॉल पुट या फिर कोई टिप्स वगैरह प्रोवाइड नहीं करती हूँ, सिर्फ और सिर्फ इस तरह से जो भी इंपॉर्टेंट लेवल्स होते हैं वो मैं ड्रॉ करके पोस्ट करती हूँ। तो ये है मेरा टेलीग्राम चैनल और देखिए ये bank nifty का चार्ट है फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर। इस तरह से जो भी इंपॉर्टेंट एरिया था, जो भी इंपॉर्टेंट लेवल्स थे वो मैंने ड्रॉ करे, ड्रॉ करके पोस्ट किए। तो ये हमारा bank nifty का चार्ट है और ये हमारा nifty 50 का चार्ट है। तो इस तरह से सिर्फ और सिर्फ लेवल्स ड्रॉ करती हूँ फ्रेंड। तो अगर आपको लेवल्स का अपडेट चाहिए तो आप हमारा ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। अब चलते हैं चार्ट पर और यहाँ पर डिटेल में एनालाइज करते हैं सबसे पहले bank nifty को। तो वन टाइम फ्रेम पर अगर bank nifty को देखें तो आज की जो कैंडल बनी वो बनी है ग्रीन कैंडल। लेकिन देखिए फ्रेंड, ये जो ग्रीन कैंडल बनी है इसने क्या किया है, अप साइड से रिजेक्शन लिया है, ठीक है, अप साइड से रिजेक्शन है। और ये जो एरिया है ये पूरा का पूरा एरिया इसके लिए क्या है, रेजिस्टेंस है। क्योंकि अगर आप देखोगे तो लास्ट मार्केट ने यहाँ से काफी अच्छा मूवमेंट दिखाया था और इसी एरिया से क्या किया था, यहाँ से रिजेक्शन और यहाँ से फॉल दिखा था, यानी कि इसी लेवल के आसपास आकर यहाँ पर जो कैंडल बनी थी वो बनी थी शूटिंग स्टार। ये कैंडल रेड थी और आप देखोगे तो अप साइड से क्या है, काफी यहाँ पर बड़ा रिजेक्शन है अप साइड से इस कैंडल में, ठीक है। उसी तरह की कैंडल हमें आज भी देखने को मिली है, लेकिन ये जो कैंडल है वो है ग्रीन कैंडल। लेकिन ध्यान रखिएगा मार्केट में क्या है, सेलिंग प्रेशर है, क्योंकि ये अपने रेजिस्टेंस के आसपास पहुंच चुका है और यहाँ पर जो कैंडल बनी है ग्रीन है, लेकिन ये कैंडल क्या है, बेरिश कैंडल है। अगर इस कैंडल का लो ब्रेक करना स्टार्ट करेगा तो फिर से हमें फॉल देखने को मिल सकता है bank nifty में। और आपको भी पता है कि इलेक्शन का टाइम चल रहा है और रिजल्ट के कुछ ही दिन बचे हैं, तो यहाँ पर जो भी ट्रेड प्लान करे वो करे सोच समझ कर, बहुत ज्यादा एग्रेसिव होकर ट्रेड मत प्लान करेगा, चाहे वो अप साइड लिए हो चाहे वो डाउन साइड लिए हो, ठीक है। क्योंकि मार्केट ने काफी अच्छा यहाँ पर अगर देखें तो रेंज बनाने के बाद मूव किया है अप साइड और फाइनली यहाँ पर forty nine five hundred round number ये हमारा फिलहाल यहाँ पर अचीव हो चुका है। नेक्स्ट जो स्ट्रॉन्ग लेवल है वो है हमारे पास फिफ्टी थाउजेंड राउंड नंबर। लेकिन आज की जो कैंडल बनी वो बनी बेरिश कैंडल। अगर लो ब्रेक करने स्टार्ट करेगा तो फिर से यहाँ पर प्राइस क्या हो सकता है, धीरे धीरे करके मूव कर सकता है डाउन साइड के लिए। हमारे पास जो हर्डल्स होंगे डाउन साइड, तो देखिए फ्रेंड हमारे पास जो हर्डल्स होंगे सबसे पहले हम लेकर चलेंगे यहाँ पर, सबसे पहले हमारे पास जो स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग हर्डल होगा वो हमारे पास होगा यहाँ पर forty eight two hundred fifty के आसपास का लेवल, यानी कि अगर इस लो के नीचे निकलता है तो इस एरिया के आसपास का टारगेट हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पर टाइम स्पेंड किया था, यहाँ पर रेंज बनी थी, इसको ब्रेक कर दिया था, तो प्राइस अब अगर डाउन आता है तो इस लेवल को क्या बनाएगा, सपोर्ट इस एरिया को। तो प्राइस डाउन आता है तो forty eight two hundred three hundred के आसपास का सपोर्ट देखने को मिल सकता है bank nifty में। लेकिन अगर यहाँ पर टाइम स्पेंड करता है, अगर लो ब्रेक नहीं करता है, यहाँ पर टाइम स्पेंड करता है, तो हो सकता है यहाँ पर ब्रेक करे अपसाइड लिए। अगर टाइम स्पेंड करने के बाद यहाँ पर 50,000 राउंड नंबर अगर इस हाई को ब्रेक करना स्टार्ट करेगा तो फिर यहाँ पर हमें नया हाई देखने को मिल सकता है bank nifty में। लेकिन जो आज की कैंडल बनी उसके अकॉर्डिंग जो व्यू नजर आ रहा है वो अब नजर आ रहा है यहाँ पर डाउन साइड लिए। अगर लो ब्रेक करना स्टार्ट करेगा, क्लोजिंग चाहिए। यहाँ पर अगर आप देखो तो ये जो कैंडल बनी थी मार्केट क्या कर रहा था, लगातार यहाँ पर क्लोजिंग दे रहा था डाउन साइड के लिए। तो अगर इस तरह का मार्केट बिहेव करता है तो फिर से फॉल दिखा सकता है। और देखिए डाउन साइड से ये हमारे लिए क्या है, सपोर्ट की ट्रेंड लाइन है। कई बार मार्केट यहाँ पर सपोर्ट ले चुका है, ठीक है। तो प्राइस अगर डाउन आता है तो हो सकता है इस ट्रेंड लाइन का फिर से सपोर्ट ले, ठीक है। तो ये हमारे लिए क्या है, स्ट्रॉन्ग ट्रेंड लाइन है, ठीक है। तो प्राइस डाउन आता है तो हर्डल क्या होगा, 48 टू 50 के आसपास का लेवल। अगर इसको ब्रेक करेगा तो फिर नेक्स्ट यहाँ पर हमारे पास ये ट्रेंड लाइन, इस ट्रेंड लाइन तक टारगेट देखने को मिल सकता है bank nifty में। तो चलते हैं हम यहाँ पर 15 मिनट टाइम फ्रेम पर और कल के लिए लेवल्स मार्क कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड, आज की जो कैंडल बनी उसके अकॉर्डिंग जो व्यू बन रहा है वो बन रहा है थोड़ा बहुत यहाँ पर बेरिश का, ठीक है। लेकिन जिस जगह पर है यहाँ पर बहुत एग्रेसिव होकर ट्रेड प्लान ना करें, ठीक है। तो चलते हैं पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर और लेवल्स मार्क करते हैं। चार्ट यहाँ पर कर लेते हैं सेट एक बार, और यहाँ पर इन सबको कर देते हैं एक बार रिमूव, और कल के लिए लेवल्स मार्क कर लेते हैं। तो पंद्रहवें टाइम फ्रेम पर अगर देखें तो मार्केट यहाँ गैप अप ओपन हुआ, फर्स्ट कैंडल का हाई ब्रेक किया, सस्टेन किया और एक अच्छा खासा मूवमेंट दिया अपसाइड। हाई लगा यहाँ पर 49,692 के आसपास, यानी 700 के आसपास मार्केट गया। यहाँ पर टाइम स्पेंड किया और यहाँ से एक बड़ा फॉल देखने को मिला। लास्ट में एक काफी वॉलेटाइल कैंडल देखने को मिली है। यहाँ पर अगर आप देखो पंद्रहवें टाइम फ्रेम पर ये काफी वॉलेटाइल कैंडल है। इस कैंडल ने यहाँ पर मूव क्या है अप साइड भी और मूव क्या है डाउन साइड। तो ये कैंडल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस कैंडल का हाई ब्रेक करेगा तब यहाँ पर मूवमेंट आपको अप साइड देखने को मिल सकता है। अगर लो ब्रेक करेगा तो फिर यहाँ पर डाउन साइड का। इस कैंडल के जब तक मार्केट इसके इस कैंडल के अंदर रहेगा तो यहाँ पर थोड़ा सा ट्रेड हमारे लिए रिस्की रहेगा। तो सिनेरियो यहाँ पर अगर प्राइसेशन की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर अगर हम प्राइसेशन को समझें तो देखिए फ्रेंड, प्राइजेशन जो चल रहा था वो चल रहा था यहाँ पर अभी अप साइड लिए। प्राइस क्या हो रहा था, मूव कर रहा था अप साइड। यहाँ पर ये हाई बनाया, यहाँ पर ये सपोर्ट बनाया। उसके बाद अगर आप देखो तो प्राइस यहाँ पर इसके लिए ये सपोर्ट है, ठीक है। तो प्राइस अब प्राइस क्या कर रहा है, यहाँ से रिजेक्शन फेस करके प्राइस डाउन आया है, लेकिन 50 एमए का सपोर्ट ले लिया है। ये जो सपोर्ट था इसको ब्रेक तो किया है लेकिन अभी सस्टेन नहीं कर पाया। तो प्राइस अगर इस तरह से बिहेव करता है, यहाँ पर प्राइस दिखाई दे रहा है पंद्रहवें टाइम फ्रेम पर, तब हम यहाँ पर बेरिश का प्लान करेंगे। अभी हम यहाँ पर बहुत ज्यादा एग्रेसिव बेरिश नहीं है, ठीक है। सिर्फ आज एक मूवमेंट देखने को मिला है। तो अगर लो ब्रेक करना स्टार्ट करेगा, यानी 49,000 डाउन नंबर है, अगर मार्केट 49,000 के नीचे अगर सस्टेन करने लग जाता है और प्राइस दिखाई दे रहा है, तब हमारा व्यू यहाँ पर चेंज होगा, ठीक है। लेकिन अभी यहाँ पर हमें प्राइजेशन नहीं मिला है, मार्केट ने फॉल दिखाया लेकिन अभी प्राइजेशन नहीं मिला। हमें क्या चाहिए यहाँ पर प्राइजेशन 50 एमए के नीचे अगर मार्केट सस्टेन करने लग जाता है और प्राइजेशन मिलता है तो यहाँ पर हम जो है बेरिश का प्लान करेंगे, ठीक है। तो चलते हैं यहाँ पर लेवल्स मार्क कर लेते हैं। तो हमारे पास जो इंपॉर्टेंट हर्डल्स है सबसे पहले मार्क करेंगे यहाँ पर आज का है, ये हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट होगा। 49,700 राउंड नंबर, 49,700 का राउंड नंबर, और इस कैंडल का जो लो है वो है 49,065 का लेवल, ठीक है। और बीच में जो हर्डल है चलिए मार्क कर देती हूँ यहाँ पर, एक सेकंड। यहाँ पर इस कैंडल का लो और इस कैंडल का हाई यानी 49,490 अराउंड लेवल, यानी कि सीधे सीधे यहाँ पर 500 का राउंड नंबर है, ठीक है। अब हम अपसाइड का ट्रेड कब प्लान करेंगे, जब यहाँ पर 500 का राउंड नंबर ये ब्रेक होना स्टार्ट होगा तब हम यहाँ पर अपसाइड का ट्रेड प्लान करेंगे। और प्राइस अगर डाउन आता है, यहाँ ओपन होने के बाद अगर डाउन आ रहा है 4965 का जो लेवल है अगर इसको ब्रेक कर देता है, इस तरह से परफॉर्म कर रहा है, तो हम यहाँ पर ट्रेड प्लान करेंगे। और जो टारगेट होंगे डाउन साइड के लिए, चलिए मार्क कर लेते हैं। तो जो टारगेट होगा फर्स्ट टारगेट लेकर चलेंगे यहाँ पर ये वाला लेवल 48,870 राउंड लेवल, ठीक है। यहाँ पर ये ये हमारे लिए फर्स्ट टारगेट होगा, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। और अगर इसको ब्रेक कर देता है तो फिर नेक्स्ट हमारे पास जो हर्डल है वो है 650 का लेवल। तो ये दो टारगेट होंगे डाउन साइड के लिए। चलिए यहाँ पर लेवल्स मार्क कर देते हैं। ये हमारे लिए फर्स्ट टारगेट होगा 870 के आसपास का लेवल, ठीक है, 865 70 अराउंड। और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर फोर सॉरी 48,650 के आसपास का लेवल। तो ये दो टारगेट देखने को मिल सकते हैं bank nifty में। अब हम बात करें अगर अपसाइड के लिए, तो प्राइस अगर यहाँ ऊपर ओपन होने के बाद देखिए फ्रेंड 500 का लेवल है, अगर 500 के ऊपर निकलता है तो जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो हमें देखने को मिल सकता है 700 राउंड नंबर, ठीक है। लेकिन रिस्क रहेगा क्योंकि यहाँ से बड़ा फॉल दिखाया मार्केट ने, तो अगर मूव करता है अपसाइड और यहाँ पर टाइम स्पेंड करने के बाद अगर ब्रेकआउट करेगा तो फिर नेक्स्ट यहाँ पर 50,000 का राउंड नंबर ये दिखा सकता है हमारा मार्केट। लेकिन अगर डायरेक्टली ब्रेक कर रहा है तो फिर यहाँ पर थोड़ा सा हम ट्रैप हो सकते हैं, ठीक है। तो प्राइस अपर लेवल पर अगर होल्ड कर जाता है तब हम यहाँ पर ट्रेड प्लान करेंगे अपसाइड के लिए, ठीक है। तो चलिए फिलहाल लेवल्स मार्क करते हैं। तो अगर ओपन होने के बाद 500 के ऊपर निकलता है तो six sorry seven hundred round number, अगर 700 के ऊपर सस्टेन करने लग जाता है तो जो नेक्स्ट टारगेट होगा तो फिर नेक्स्ट यहाँ पर हम लेकर चल सकते हैं ये वाला लेवल 50,000 राउंड नंबर, ठीक है। तो ये टारगेट दिखा सकते हैं हमारा bank nifty, ये हमारे लिए स्ट्रॉन्ग लेवल होगा 700 के आसपास का। और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 50,000 राउंड नंबर। और अब हम यहाँ पर अगर बात करें गैप अप या गैप डाउन की, तो देखिए फ्रेंड अगर मार्केट यहाँ कहीं पर ओपन हो जाता है और यहाँ पर अगर टाइम स्पेंड करता है और जैसे ही लो ब्रेक करेगा तो फिर यहाँ पर हमें फॉल देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर ये क्या है आज का लो है। और इस कैंडल को देखें तो इस कैंडल ने भी जो है ये जो मॉर्निंग का जो लो था यानी आज का जो लो था उसी के आसपास से क्या किया सपोर्ट लिया है। तो जिनकी पोजीशन यहाँ पर बनी हुई है बाइंग सेट के लिए, अगर प्राइस यहाँ पर ओपन होने के बाद टाइम स्पेंड करने के बाद अगर ब्रेक कर देता है तो ये क्या करेंगे अपनी पोजीशन को एग्जिट, जिसकी वजह से यहाँ पर हमें मूवमेंट देखने को मिल सकता है डाउन साइड के लिए, ठीक है। या फिर हो सकता है प्राइस यहाँ से क्या करे सपोर्ट ले और उसके बाद मूव करे अपसाइड, और यहाँ कहीं से यानी 300 के आसपास से फिर से अगर रिजेक्शन फेस कर रहा है, रिजेक्शन फेस करने के बाद अगर प्राइस डाउन आ रहा है यानी और इस लेवल को ब्रेक कर रहा है यहाँ पर 49,060 के आसपास का जो लेवल है अगर इसको ब्रेक कर रहा है तो फिर से यहाँ पर हमें फॉल देखने को मिल सकता है और यहाँ पर हमारा क्या होगा प्राइस एक्शन चेंज इस तरह से, ठीक है। तो प्राइस अगर यहाँ कहीं पर ओपन होता है तो आज का अगर लो ब्रेक करेगा तो आपको यहाँ पर मूवमेंट देखने को मिल सकता है डाउन साइड के लिए। और अगर गैप अप ओपन हो जाता है सपोज 49,600 700 राउंड नंबर यहाँ कहीं पर, तो थोड़ा सा अगर टाइम स्पेंड करता है, स्पेंड करने के बाद अगर ब्रेक कर देता है अपसाइड तो इस लेवल के आसपास का टारगेट दिखा सकता है। और अगर ब्रेक करेगा डाउन साइड तो फिर से हमें डाउन साइड मूवमेंट देखने को मिल सकता है। हमारे पास टारगेट क्या होंगे यहाँ पर ये 300 राउंड नंबर यानी जो क्लोजिंग मिली है ये हमारा टारगेट होगा। और अगर इसको ब्रेक करेगा तो फिर से यहाँ पर 49,055 के आसपास का टारगेट दिखा सकता है हमारा bank Nifty, यानी कि दोनों कंडीशन में आपको थोड़ा सा वेट करना होगा रेंज का, ठीक है, क्योंकि मार्केट जो है कि यहाँ पर थोड़ा वॉलेटाइल है, तो जो भी ट्रेड प्लान करे वो करे सोच समझ कर, और मॉर्निंग में जबरदस्ती का कोई भी ट्रेड प्लान ना करे। पहले फर्स्ट कैंडल को देखिए, फर्स्ट कैंडल ओपन कहाँ पर हुई है, किस तरह की बन रही है, उसके अकॉर्डिंग ही ट्रेड को प्लान करना है। अब चलिए देख लेते हैं डिटेल में nifty 50 को। और अगर आपको bank Nifty का एनालिसिस अच्छा लगा फ्रेंड तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। तो वन डे टाइम फ्रेम पर अगर Nifty की बात करें तो Nifty में भी टॉप पर हमें मिली है रेड कैंडल और ये वॉलेटाइल कैंडल है, तो इस कैंडल का हाई और लो काफी इंपॉर्टेंट होगा। अगर आज की जो कैंडल बनी है अगर इसका लो ब्रेक करेगा तो नेक्स्ट जो हमारे पास जो हर्डल है, जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है वो है forty sorry twenty two thousand eight hundred round number. ये हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट और स्ट्रॉन्ग लेवल होगा। अगर 800 के नीचे वन डे टाइम फ्रेम पर अगर 800 के नीचे कैंडल क्लोज कर जाती है, यानी मार्केट सस्टेन कर जाता है, तो फिर यहाँ पर हमें फॉल देखने को मिल सकता है जो लेकर जा सकता है। यहाँ पर ये जो 50 एम है, यहाँ पर ये जो 50 एम है ये हमारा टारगेट होगा डाउन साइड लिए अगर मार्केट 800 के नीचे सस्टेन करता है, ठीक है। तो अभी जो कैंडल बनी उसके अकॉर्डिंग जो व्यू बन रहा है बन रहा है बेरिश का। अगर लो ब्रेक करेगा तो टारगेट यहाँ पर 800 का राउंड नंबर ये दिखा सकता है। लेकिन अगर यहाँ पर टाइम स्पेंड करने के बाद अगर हाई ब्रेक कर देता है, यानी आज का जो हाई है अगर कैंडल को देखे तो 110 का हाई है, यानी 110 का, तो 23,110 के ऊपर अगर निकल जाता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 200 का राउंड नंबर। और उसके बाद यहाँ पर देखते हैं कि किस तरह से मार्केट बिहेव करता है और क्या टारगेट दिखा सकता है। तो जो सिनेरियो बन रहा है ध्यान रखिएगा, अगर कैंडल का हाई ब्रेक करेगा तो अप साइड और कैंडल का लो ब्रेक करेगा तो डाउन साइड, और जो कैंडल बनी उसके अकॉर्डिंग जो व्यू है वो बन रहा है यहाँ पर डाउन साइड के लिए, ठीक है। तो चलते हैं यहाँ पर हम पंद्रहवें टाइम फ्रेम पर और लेवल्स मार्क कर लेते हैं, एक सेकेंड। तो यहाँ पर देखिए मार्केट क्या है, अब 50 EMA के नीचे मूव करना स्टार्ट कर चुका है, ठीक है। अभी तक मार्केट क्या कर रहा था, 50 EMA के ऊपर मूव कर रहा था, लेकिन अब यहाँ पर मार्केट क्या है 50 EMA के नीचे मूव कर रहा है और प्राइसेशन भी यहाँ पर क्या है चेंज हो चुका है। यहाँ पर ये हमारे लिए क्या था सपोर्ट, अगर देखें तो यहाँ पर ये हमारे लिए क्या था सपोर्ट, तो अब ये सपोर्ट को ब्रेक कर चुका है, ठीक है, और यहाँ पर सस्टेन भी कर रहा है, 50 EMA के नीचे भी है, तो अगर ब्रेक करेगा तो फिर से यहाँ पर हमें फॉल देखने को मिल सकता है। अब चलिए लेवल्स मार्क कर लेते हैं। तो हमारे पास जो इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, हर्डल्स हैं, सबसे पहले मार्क करेंगे यहाँ पर आज का है, ये हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट होगा 23,110 के आसपास का लेवल, और डाउन साइड से हमारे पास जो सपोर्ट है तो जो आज का लो है, एक तो हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट होगा 22,870 का लेवल, ठीक है, क्योंकि मार्केट ने क्या है कि यहाँ से फॉल आया है, तो ये हाई और ये वाला लो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो अगर प्राइस यहाँ ओपन होने के बाद टाइम स्पेंड करने के बाद जैसे ही लो ब्रेक करेगा तो फिर से यहाँ पर हमें जो है फॉल देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर यहाँ पर टाइम स्पेंड करने के बाद अगर रेंज बन जाती है और उस रेंज को ब्रेक कर रहा अप साइड लिए, तो अप साइड लिए देखिए थोड़ा सा रिस्क रहेगा। तो इस रेंज के अंदर यानी जो आज का हाई और जो लो है, अगर इसके अंदर आप कोई भी ट्रेड प्लान करते हैं वो थोड़ा सा सोच समझ कर करिएगा और अपनी क्वांटिटी को स्मॉल रखिएगा, ठीक है। तो चलिए फिलहाल लेवल्स मार्क करते हैं।
तो हमारे पास जो लेवल है, अगर ब्रेक कर देता है डाउन साइड तो जो टारगेट होगा वो हम लेकर चलेंगे 800 राउंड नंबर 22,800 का लेवल। इस लेवल के आसपास का टारगेट हमें देखने को मिल सकता है Nifty में। अगर इसको भी ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट हमारे पास जो हर्डल है वो है 750 अराउंड लेवल, यानी कि यहाँ पर ये वाला एरिया, ठीक है। तो ये दो टारगेट दिखा सकता है हमारा Nifty. चलिए मार्क कर लेते हैं, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा 800 राउंड नंबर। अगर इसको ब्रेक करेगा तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 750 का लेवल। अगर मूव करता है अप साइड तो अप साइड हमारे पास जो हर्डल है वो है 23,000 का राउंड नंबर, ठीक है। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट एरिया होगा। तो प्राइस अगर यहाँ पर ओपन होने के बाद 23,000 के ऊपर अगर सस्टेन करता है तो फिर यहाँ पर अच्छा खासा मूवमेंट फिर से देखने को मिल सकता है Nifty में। लेकिन अगर मूव करता है अपसाइड तो हो सकता है 23,000 के आसपास से फिर से रिजेक्शन फेस करे और फिर से मूव करे डाउन साइड के लिए, ठीक है। तो 23,000 के ऊपर यहाँ पर हम व्यू प्लान करेंगे अप साइड के लिए, और अप साइड एक छोटा सा हर्डल बन सकता है हमारे लिए। चलिए मार्क कर लेते हैं यहाँ पर ये वाला लेवल 23,044 का लेवल, ठीक है। यहाँ पर ये, क्योंकि देखिए पहले मॉर्निंग में क्या किया, यहाँ से रिजेक्शन फेस किया, डाउन आ गया, अब गया यहाँ से सपोर्ट बनाया, फिर से प्राइस अप, फिर से डाउन आ गया, फिर से सपोर्ट बनाया, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, इसको ब्रेक किया डाउन साइड के लिए। तो अगर मूवमेंट दिखाता है तो ये टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो हमें क्या काम करना है, लेवल टू लेवल वर्क करना है। तो ये टारगेट दिखा सकता है अप साइड के लिए और ये टारगेट डाउन साइड। तो फर्स्ट टारगेट यहाँ पर जो हमारे लिए बनेगा वो बनेगा 23,000 डाउन नंबर, यानी स्ट्रॉन्ग लेवल है। अगर इसको ब्रेक करेगा तो 23,044 के आसपास का लेवल, और अगर इसको ब्रेक कर देता है तो 23,110 के आसपास का लेवल, यानी आज का जो हाई है ये हमारा टारगेट होगा। और अगर आज के हाई को भी ब्रेक कर देता है तो 200 राउंड नंबर, यानी कि 150 से लेकर 200 के आसपास का टारगेट दिखा सकता है। वैसे तो मार्केट ने सेलिंग प्रेशर दिखाया है लास्ट में, यानी कि यहाँ से अगर देखें तो सेलिंग प्रेशर आया, तो प्राइस अगर यहाँ से मूवमेंट दिखाता भी है तो पहले तो ये हमारे लिए टारगेट होंगे। अगर, अगर आज के हाई के ऊपर सस्टेन करेगा तभी यहाँ पर हमें मूवमेंट देखने को मिल सकता है अप साइड के लिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ से हमें बड़ा फॉल देखने को मिला है। तो प्राइस अगर मूव करेगा अप साइड तो हो सकता है यहाँ से फिर से, हो सकता है यहाँ पर फिर से क्या क्या रिजेक्शन और फिर से फॉल दिखाए, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ पर सोच समझ कर ही ट्रेड को प्लान करना है अप साइड के लिए। तो ये था डिटेल एनालिसिस Nifty 50 के लिए। चलिए अब देख लेते हैं फिन Nifty को। तो अब हम यहाँ पर अगर बात करें फिन Nifty की, तो देखिए फिन Nifty में मैंने ऑलरेडी जो है लेवल्स मार्क कर दिए हैं। जिस तरह से bank Nifty ने मूवमेंट दिखाया उसी तरह से हमें फिन Nifty में भी मूवमेंट देखने को मिला है। तो कल अगर मार्केट यहाँ कहीं पर ओपन हो जाता है, ये जो बड़ी कैंडल बनी है, तो इसके अंदर यहाँ पर ट्रेड थोड़ा सा रिस्की रहेगा, ठीक है। तो प्राइस अगर ओपन होने के बाद यहाँ कहीं पर टाइम स्पेंड करता है और 22,070 के ऊपर अगर निकलता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 144 यानी 150 के आसपास का दिखा सकता है, यानी आज का हाई। अगर इसको ब्रेक करेगा तो फिर नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 200 राउंड नंबर, ये टारगेट देखने को मिल सकते हैं। लेकिन, लेकिन अगर फिर Nifty ओपन होने के बाद डाउन आ जाता है और यहाँ पर आज का जो लो बनाया है 870 का लेवल, 21,870 के आसपास का लेवल है, अगर इसको ब्रेक करेगा तो फिर से यहाँ पर हमें फॉल देखने को मिल सकता है और जो टारगेट होंगे वो होगा 800 और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 760 के आसपास का लेवल, और अगर इसको ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 680 अराउंड लेवल, इस लेवल के आसपास का टारगेट दिखा सकता है हमारा फिन Nifty. चलिए मार्क कर देती हूँ यहाँ पर, ये हमारे लिए स्ट्रॉन्ग लेवल रहेगा, ध्यान रखिएगा। 22,070 का लेवल अगर इसको ब्रेक करेगा तो 144 ठीक है। और अगर इसको ब्रेक कर देता है तो 200 राउंड नंबर ये टारगेट दिखा सकता है अपसाइड के लिए। और अगर डाउन आता है तो हमारे पास जो इंपॉर्टेंट लेवल होगा वो होगा 800 राउंड नंबर। अगर इसको ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 760 के आसपास का, और अगर इसको भी ब्रेक कर देता है तो 680 राउंड लेवल। तो ये टारगेट देखने को मिल सकते हैं फिन Nifty में डाउन साइड लिए और ये टारगेट अप साइड लिए। बीच का ये जो एरिया है यहाँ पर ट्रेड थोड़ा सा रिस्की रहेगा, ध्यान रखिएगा। अपर लेवल पर अगर रेंज बनती है और ब्रेक कर देता है अप साइड तो अप साइड का मूवमेंट देख सकते हैं, और अगर रेंज यहाँ पर बनने के बाद ब्रेक कर देता है डाउन साइड लिए तो फिर से यहाँ पर हमें डाउन साइड का मूवमेंट देखने को मिल सकता है। और ये हमारे क्या होंगे, टारगेट होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये देखना है कि अपर लेवल पर मार्केट रेंज बना रहा है या फिर लोअर लेवल पर। अगर यहाँ पर डाउन साइड में अगर आकर मार्केट रेंज बना रहा है और जैसे ही लो ब्रेक करेगा तो एक अच्छा खासा मूव हमें देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर क्या है, फिफ्टी ई एम ए, तो और यहाँ पर क्या होगा हमारा प्राइस एक्शन चेंज, तो काफी बड़ा मूवमेंट दिखा सकता है हमारा फिन Nifty. तो देखते हैं कल फिन Nifty की एक्सपायरी किस तरह से होती है। चलिए अब देख लेते हैं कुछ स्टॉक्स को। तो सबसे पहले हमारा जो स्टॉक है वो है टाटा केमिकल्स। यहाँ पर अगर देखें तो इसमें एम पैटर्न ये क्रिएट कर सकता है। देखिए अप गया, डाउन आ गया, फिर से अप गया, फिर से डाउन आ रहा है। तो कल अगर ओपन होने के बाद यहाँ पर टाइम स्पेंड करने के बाद 1098 के नीचे अगर निकल जाता है तो टारगेट होगा 1092 और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 1086 के आसपास का टारगेट दिखा सकता है। लेकिन अगर यहाँ से फिर से सपोर्ट बनाता है, सपोर्ट बना के फिर से अगर मूवमेंट दिखाता है तो ये एरिया हमारे लिए क्या काम करेगा, रेजिस्टेंस का, यानी कि ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। अगर अगर 1118 के ऊपर अगर निकल जाता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 1130 के आसपास का दिखा सकता है टाटा केमिकल्स। तो देखते कल ये किस तरह परफॉर्म करता है। नेक्स्ट हमारे पास है आरवीएनएल। यहाँ पर अगर देखें तो एक ही कैंडल के अंदर प्राइस ने मूवमेंट दिखाया है, तो कल अगर ओपन हो जाता है और देखिए कैंडल अभी जो बनी है लास्ट में वो बनी है काफी अच्छी, यहाँ पर बुलिश कैंडल। अगर इस कैंडल का हाई ब्रेक करना स्टार्ट करेगा तो फिर से यहाँ पर टारगेट होगा 384 के आसपास का, ये टारगेट दिखा सकता है। लेकिन अगर इसको भी ब्रेक करके सस्टेन कर जाता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर तो जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो होगा 395 के आसपास का, इस लेवल के आसपास का टारगेट देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर यहाँ पर टाइम स्पेंड करने के बाद डाउन आ जाता है और 374 के नीचे अगर निकलता है तो इसके लिए जो टारगेट होगा वो होगा 366 के आसपास का। तो देखते हैं कल ये किस तरह से परफॉर्म करता है। नेक्स्ट हमारे पास है इन्फोसिस। इन्फोसिस में देखें तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो प्राइस एक्शन के साथ मूव किया अपसाइड, यहाँ पर एक छोटी सी रेंज बनी, ठीक है। अगर यहाँ से देखें तो यहाँ पर क्या बना है इसने, डबल टॉप का सिनेरियो, प्राइस डाउन आ गया, यहाँ पर रिटेस्ट किया है। तो कल अगर ओपन होने के बाद डाउन आता है और 1468 का लेवल अगर इसको ब्रेक करके सस्टेन कर जाता है तो टारगेट यहाँ पर 1460 के आसपास का दिखा सकता है हमारा इन्फोसिस। लेकिन अगर यहाँ पर मूवमेंट दिखाने के बाद यानी ओपन होने के बाद मूव करता है अपसाइड तो 1473 के ऊपर अगर निकल जाता है तो फिर से हमारे पास जो टारगेट होगा वो होगा 1480 के आसपास, इस लेवल के आसपास का टारगेट फिर से हमें देखने को मिल सकता है इन्फोसिस में। तो देखते हैं कल ये स्टॉक्स किस तरह से परफॉर्म करते हैं। और देखिए फ्रेंड, जो स्टॉक्स बहुत ज़्यादा गैप अप या गैप डाउन ओपन हो जाए या फिर काफी बड़ी कैंडल बन जाए फर्स्ट कैंडल, तो उन स्टॉक्स को अवॉइड करिए। तो देखते हैं kal market कहाँ पर ओपन होता है, किस तरह से बिहेव करता है। जो भी नए लेवल्स होंगे वो मैं टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट कर दूंगी। देखिए फ्रेंड, सिर्फ और सिर्फ learning पर्पज से ही पोस्ट करती हूँ। अगर आप कोई भी ट्रेड प्लान करते हैं मेरे लेवल्स के अकॉर्डिंग तो आप अपना रिस्क रिवॉर्ड और अपना खुद का भी एनालिसिस करिए, उसके बाद ही किसी भी ट्रेड को एग्जीक्यूट करिए। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर एंड करेंगे। वीडियो पसंद आए फ्रेंड तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और जो भी आपके सवाल है उन्हें कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching.